नमस्कार, एस्ट्रो इन्फॉर्मेशन ज्योतिष जानकारी में आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं एस्ट्रोलॉजर पंडित अनिल कोठारी अपने चैनल Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। मित्रों, आज की जानकारी भी महत्वपूर्ण है। जानकारी तो हमेशा ही महत्वपूर्ण रहती है। तो आज का जो टाइटल है वह यह है कि हिजड़ों को, के को, जिसे लोक भाषा में छक्का भी बोला जाता है, को दान करने के तीन वो कौन से चमत्कारिक फायदे हैं जो किसी अन्य पात्र को, किसी अन्य व्यक्ति को दान दे के हमें नहीं मिल सकते हैं, उसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। और जो लोग भी फिर आए हैं चैनल पे नए, तो वह चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी नुमा बेल आइकन को वह अवश्य ही प्रेस कर लें। इसके अलावा यदि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आती तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, इसको आगे बढ़ा के आप शेयर कर सकते हैं। और इसके अलावा आपका कोई भी प्रश्न हो, किसी भी प्रकार का हो, तो कमेंट के माध्यम से आप मुझसे पूछते हैं, जिसका संतोषजनक, संतुष्टिपूर्वक मैं आपको उत्तर देने का प्रयास करूँगा। तो शुरू करते हैं आज की महत्वपूर्ण जानकारी। मित्रों, हिजड़ा कहें या छक्का कहें या गे कहें, नाम अलग-अलग है लेकिन पात्र एक ही है। और इन पात्रों को हमारा समाज कुछ अलग ही दृष्टि से देखता है, उसके पीछे का कारण आप सभी लोग जानते हैं। तो इनको दान देने का बहुत बड़ा महत्व है, शास्त्र में भी यह बताया गया है। और जो बुजुर्ग लोग हैं, जो जानकार लोग होते हैं हमारे समाज में या हमारे घर के जो सयाने लोग होते हैं, वह लोग इनको दान देने के लिए हमेशा ही हमें प्रोत्साहित करते हैं। उसके पीछे का कारण भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले बता देता हूं कि इनको दान देने के वह तीन चमत्कारिक फायदे क्या हैं। पहला फायदा यह होता है मित्रों, यदि हम गे छक्का जिसको जो भी कहें को जो दान देते हैं, जो भी व्यक्ति दान देता है वह कभी बेऔलाद नहीं रहता है। यानी कि यदि किसी व्यक्ति को औलाद संबंधित परेशानी है, बच्चा नहीं हो रहा है या कोई परेशानी है इस तरीके की, तो उसको गे को हमेशा दान देना चाहिए। किस दिन देना चाहिए, इसका एक विशेष दिन होता है, वह लास्ट और अंत में मैं बताऊंगा। तो पहला फायदा तो यह है कि निसंतान दंपत्ति को यदि संतान प्राप्ति करनी है तो उन्हें गे को दान यानी कि हिजड़ों को दान अवश्य ही देना चाहिए। दूसरा फायदा मित्रों, जो संक्रमण रोग होते हैं जैसे कैंसर है, टीबी है, एड्स है या इससे फैलने वाले फ्लू इत्यादि जो रोग होते हैं जो एकाएकी नहीं जाते हैं और जिनका इलाज भी हमें नहीं मिल पाता, वह इन लोगों को दान देने से कभी हमारे जीवन में नहीं आते हैं और उनसे हमें हमेशा ही मुक्ति मिली रहती है। यह शास्त्रों में इसका बारे में बहुत बड़ा उल्लेख भी है। दूसरा फायदा यह हुआ। तीसरा फायदा बहुत चमत्कारिक फायदा है कि जो गे हिजड़ों को, छक्कों को दान देता है उसे कभी अकाल मृत्यु प्राप्त नहीं होती है, ना ही उसके परिवार में किसी को अकाल मृत्यु प्राप्त होती है। अकाल मृत्यु का अर्थ होता है कि कम उम्र में मर जाना या कम उम्र में ये दुनिया को छोड़ के चले जाना। इसके अलावा उसके जीवन में कभी भी कोई एक्सीडेंटल घटना नहीं घटती है। एक्सीडेंटल घटना ये होती है कि हमारा एक्सीडेंट हो गया, हमारा हाथ चला गया, पाँव चले गया या शरीर का किसी अंग में विकृति आ गई। तो गे हिजड़ों को दान देने से इस चीज़ की समस्या भी कभी नहीं रहती है। और गे को दान देने के अलावा यह तीन जो समस्याएं किसी और को दान देने से हल नहीं होती है। शास्त्र में इसका उल्लेख है कि यदि हिजड़ों को दान दिया जाए तो यह तीन चीज़ तो आपके जीवन में कभी भी नहीं घटेगी। पहली बात, आप कभी निसंतान नहीं रहेंगे, आपको संतान जरूर प्राप्त होगी। दूसरा, आपको संक्रमण रोग कभी नहीं हो सकते। तीसरा, आपका कभी भी अल्पकालिक मृत्यु योग यानी कि एक्सीडेंटल योग कभी नहीं बन सकता। अब बात करते हैं कि गे को ही दान क्यों। देखिए, गे यानी कि जो रहते हैं यह बुध से प्रभावित ग्रह होते हैं। बुध एक नपुंसक ग्रह होता है जिसका समा, जिनको ग्रह भी अपना मित्र नहीं मानते हैं और बुध ही लगभग सभी को अपना मित्र मानता है और कुछ ग्रहों को शत्रु मानता है। यह ज्योतिष की अलग गणना है, यह आप लोग नहीं समझ पाएंगे। ज्योतिषी लोग इसको समझते हैं कि बुध एक नपुंसक ग्रह होता है। और दूसरी बड़ी बात इसमें यह होती है कि बुध को वाणी का भी कारक माना गया है, यानी कि जो हम वाणी बोलते हैं और जो बुध से प्रभावित लोग होते हैं, खासतौर पे गे हिजड़ों को कहा जाता है, तो उनकी वाणी में बड़ी पावर होती है, वह जिससे जैसा कह देते हैं वैसा हो जाता है। यह शायद आप लोग सभी इस बात को जानते हैं। अब बात करते हैं कि यह दान हिजड़ों को, गे को कब देना चाहिए। मित्रों, इसके लिए बुधवार से उत्तम कोई बार नहीं हो सकता है, किंतु बुधवार के दिन यदि गणेश चतुर्थी अगर पड़ जाए तो उससे बड़ा संयोग कोई नहीं हो सकता है। क्योंकि यहाँ पर कोई एक छोटी सी चीज़ और मैं सिद्ध कर देता हूँ। मैं आज किया मैं कहना आप लोगों से बुरा कि वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, जिन लोगों ने नहीं देखा तो वह ये चीज़ कभी नहीं जान पाएंगे। बुध एक ऐसा ग्रह होता है कि नपुंसक ग्रह होता है और नपुंसक व्यक्ति का कौन सा अंग नहीं होता यह आप सभी लोग जानते हैं। तो बुधवार गणेश जी का भी वार होता है, गणेश जी का भी एक अंग नहीं है, यानी कि सर नहीं है, उनकी जगह उनका हाथी का सर लगा हुआ है, यानी कि बुध ग्रह कहीं ना कहीं गणेश जी से भी प्रभावित ग्रह होते हैं। तो गणेश चतुर्थी के दिन यदि बुधवार पड़ जाए और हिजड़ों को दान हो जाए तो समझ लीजिए कि आपकी तो बल्ले बल्ले हो जाएगी। या गणेश चतुर्थी के दिन बुधवार ना पड़े तो उस दिन तो जरूर ही हिजड़ों को दान देना चाहिए, क्योंकि हिजड़ों का भी एक अंग नहीं होता है और गणेश जी का भी एक अंग नहीं है। ये तो कथा आप लोग जानते ही हैं, शिव जी ने उनका एक बार सर धड़ से अलग कर दिया था और उसकी जगह पे उन्होंने हाथी का सिर लगाया, यानी कि वह भी विकृत हैं और हिजड़े भी विकृत होते हैं। तो इसलिए इस दिन दान देने का बहुत चमत्कारिक फायदा है मित्रों। यह सब जानकारी मैं आज पहले कहना भूला कि मैं बहुत बाद बाद में लेके आने वाला था जब चैनल में मेरी अच्छी ग्रो मिल जाती, लेकिन अब ला रहा हूँ जानकारी। आप लोगों को अच्छी लगे तो आगे को बढ़ाते रहिए, शेयर करते रहिए, कहीं ना कहीं मुझे भी फ़ायदा मिलेगा और आप लोगों को भी इसका फ़ायदा ज़रूर देखने में आएगा। तो यह थी मित्रों आज की जानकारी। यदि आपको अच्छी लगती है तो मैं पूर्व में कह चुका हूँ, इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर सकते हैं, आपकी यह मर्जी है। और दूसरी बड़ी बात कि फिर मिलूंगा ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के वीडियो के साथ, जो जानकारी आपको आज तक पता नहीं होगी। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्ण।